So the question we have is, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। सबसे पहले हम लैंग्वेज पढ़ते हैं, फिर समझते हैं इसमें क्या कहा गया है। ये कहा गया in a potato race a bucket is placed at the starting point, यानी कि ये हमारा एक स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा। स्टार्टिंग पॉइंट हमारा है ये, यहाँ पर एक बकेट प्लेस करी गई है इस जगह पर। ये हमने मान लिया कि ये हमारा है स्टार्टिंग पॉइंट। सो यहाँ पर एक बकेट प्लेस करी गई है। नेक्स्ट ये कहा गया है कि which is 5 meter from the first potato. First potato means यहाँ पर हमारा फर्स्ट पोटैटो रखा था जो कि 5 मीटर दूर है इस बकेट से, यानी कि इस बकेट और पोटैटो का जो डिस्टेंस है वो 5 मीटर है। नेक्स्ट ये कहा गया है and the other potatoes are placed 3 metre apart in a straight line, यानी कि इससे अगला जो पोटैटो होगा वो इस वाले पोटैटो से 3 मीटर दूर होगा, फिर नेक्स्ट आपस में 3 मीटर, फिर नेक्स्ट 3 मीटर दूर एक और, एक और, इस टाइप से आगे पोटैटोज रखे गए हैं। नेक्स्ट ये हमारा हो जाएगा फर्स्ट पोटैटो, ये सेकंड, ये थर्ड, ये fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth and tenth. Total यहाँ पर 10 पोटैटोज हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं दोबारा क्वेश्चन पर। There are 10 potatoes in the line. इसके बाद, इसके बाद लिखा है a competitor starts from the bucket. Bucket से कंपेटिटर ने स्टार्ट करा। अब वो यहाँ पर है, स्टार्टिंग में जो कॉम्पिटिटर है वो इस बकेट पर है, यहाँ पर, यहाँ से वो स्टार्ट करेगी। Picks up the nearest potato. अब वो यहाँ से स्टार्ट करेगी तो पहले पोटैटो तक पहुँचेगी, तो जाने के लिए उसे 5 मीटर चलना होगा। तो एक बार हम लिख लेते हैं, जब वो यहाँ से यहाँ पर पहुँच गई तो वो चली 5 मीटर। अब उसने पोटैटो पिक करा और वापस बकेट में रखा तो 5 और जाएगी वापस, यानी कि वापस अगर बकेट में जाएगी वो पोटैटो रखने तो 5 गई, तो टोटल वो पहले चली 10 मीटर। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं। Picks up the nearest potato, runs back with it, drops it in the bucket, तो उसने ड्रॉप कर दिया। Next run back to pick the next potato. अब वो दोबारा यहीं आ चुकी है, अब यहाँ से दोबारा जाएगी, दोबारा जाएगी तो अब ग्रीन वाले पोटैटो को, और वी कैन से जो हमने ग्रीन मार्क करा हुआ है इस पोटैटो को पिक करेगी। तो एक तरह से वो 5 प्लस 3 यानी कि 8 मीटर गई, फिर 8 मीटर वापस आएगी, यानी कि टोटल 8 प्लस 8 यानी कि 16 मीटर सेकेंड वाले केस में वो चली। सेम इसी तरह से शी लिखा हुआ है क्वेश्चन में, and she continues in the same way until all the potatoes are in the bucket, यानी कि जब तक वो आखिरी वाला पोटैटो पिक नहीं कर लेती तब तक उसने यही करा। What is the total distance the competitor has to run, यानी कि हमें टोटल डिस्टेंस बताना है। टोटल डिस्टेंस वही होगा, अगर हम पहला डिस्टेंस देखें तो वो है 10 मीटर, नेक्स्ट अगर सेकंड देखें वो कितना रन करा उसने, वो था सिक्सटीन। नेक्स्ट अगर थर्ड देखें, यानी कि रेड वाला जो हमने मार्क करा हुआ है, यानी कि वो five plus three plus three, यानी कि एक तरह से डायरेक्टली इलेवन मीटर चली, इलेवन मीटर वापस आई, यानी कि इलेवन प्लस इलेवन यानी कि वो ट्वेंटी टू मीटर चली। तो थर्ड केस में वो पटैटो जब उसने ड्रॉप करा तो वो कितना ट्रैवल करी, ट्वेंटी टू। इसी टाइप से वो करते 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 टेन पटेटोज उसने टोटल पिक करनी है। तो इसे अगर हम देखें, अब जो ये नंबर्स हमारे आ गए, ये हमारी एक एपी फॉर्म कर रहे हैं। एपी कैसे, जिसमें पहली टर्म है टेन, यानी कि ए तो है यहाँ पर टेन, सेकंड टर्म यानी कि ए टू है जो वो हमारी है सिक्सटीन, थर्ड टर्म यानी कि ए थ्री हमारी है ट्वेंटी टू। सो यहाँ से अगर हम देखें तो हमें ए तो पता चल गया। अब दूसरी चीज़ डी हम यहाँ कैलकुलेट कर सकते हैं। डी क्या होगा यहाँ पर, sixteen minus ten, directly D आ जाएगा यहाँ पर सिक्स। तो हम कह सकते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी टू के बाद डायरेक्टली ट्वेंटी एट मीटर ट्रेवल करा होगा उसने, फिर ट्वेंटी एट के बाद डायरेक्ट थर्टी फोर, इसी तरह से थर्टी फोर के आगे आगे वो ट्रैवल करते गई। तो ये एक तरह से हमने एपी फॉर्म कर ली। उस एपी में हमने फर्स्ट टर्म बता दी, सेकंड टर्म, थर्ड टर्म, इस तरह से हमने टर्म्स बता दी। अगर हम टेंथ टर्म देखें, यानी कि लास्ट उसने कितना ट्रैवल करा होगा ए टेन, वो होगा ए प्लस नाइन डी। और ए प्लस नाइन डी हमारे पास होता है, लाइक ए हमारे पास है यहाँ पर ten plus nine multiplied by six, क्योंकि डी हमारे पास सिक्स है, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर प्लस टेन ये हो जाएगा सिक्सटी फोर। यानी कि लास्ट केस में जब वो लास्ट बार ट्रेवल करेगी तो वो लास्ट जाएगी थर्टी टू मीटर्स, वापस आएगी थर्टी टू मीटर्स, ये हमें पता है। तो एक तरह से लास्ट केस में उसने चला टोटल सिक्सटी फोर मीटर, किसमें, लास्ट केस में। तो एल हमारे पास आ जाएगा सिक्सटी फोर। अब हमें समी सम करना है इन सभी का जो ये हमने यहाँ पर कैलकुलेट करे हैं। तो सम करने के लिए हमें कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, लाइक हमें अगर सिंपल वाले सम वाले फॉर्मूले पर जाएँ तो वो होता है S N equal N by two multiplied by A plus L. इसीलिए हमने यहाँ पर लास्ट टर्म कैलकुलेट करी है। सो ये डायरेक्टली हमारे पास हो जाएगा, लाइक जब हम इसका सम करेंगे तो ये आएगा हमारे पास सम ऑफ टेन टर्म्स, यानी कि एस टेन, क्योंकि टेन टर्म्स हमारे पास आएंगी, इक्वल टेन बाई टू जो कि आएगा फाइव मल्टीप्लाइड बाई ए यानी कि ten plus L which means sixty four. तो एस टेन हमारे पास आ जाएगा five multiplied by seventy four जो कि इक्वल होगा seventy four multiplied by five directly three seventy metres. यानी कि टोटल उस गर्ल ने जितना ट्रैवल करा और वी कैन से उस पर्सन ने जितना ट्रैवल करा वो था थ्री हंड्रेड सेवेंटी मीटर्स, जब तक उसने लास्ट पोटैटो बकेट में नहीं डाल दिया।